इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
Dr Willmar Schwabe India bio combination nine tablet एक होम्योपैथिक दवा है जो पेचिश और इससे संबंधित बीमारियों के इलाज में उपयोगी है। ये बार बार मल त्यागने की इच्छा के साथ आंत की सूजन और सर्दी संबंधी स्थितियों का इलाज करने में मदद करता है। मल में बलगम और खून की स्थिति में भी इसका संकेत दिया जाता है। हल्के बुखार के साथ पानी जैसा मल आना जैसी स्थितियों को भी इसके उपयोग से ठीक किया जा सकता है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, पतले मल और अपच की स्थिति के उपचार में प्रभावी। दो, पेशाब में खून आने की स्थिति के साथ पेचिश के उपचार में प्रभावी। तीन, खोए हुए खनिजों और इलेक्ट्रोलाइट्स को फिर से भरने में मदद करता है। चार, यह आंतों की सूजन को कम करने में मदद करता है। पाँच, इसमें एंटीस्पास्मोडिक गुण होते हैं और पेट फूलने के दर्द से राहत देता है। छह, मल त्याग करते समय होने वाले दर्द के साथ मांसपेशियों की ऐंठन से राहत मिलती है।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।